गुड मॉर्निंग दोस्तों, welcome to the channel Banking Bandhu. दोस्तों, आज हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं positive pay system. आरबीआई ने हाल ही में गाइडलाइंस जारी की हैं positive pay system के लिए। Bank Of India का positive pay system आपके साथ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जान लेते हैं ये positive pay system है क्या। दोस्तों, आपके जो चेक आप काटते हैं उसके फ्रॉड से बचने के लिए, चेक की सिक्योरिटी के लिए ये positive pay system लाया गया है। जितने भी पांच लाख रुपए से ऊपर के चेक्स हैं उन पे एप्लीकेबल है। पहले आपके पास चॉइस थी कि आपको positive pay system के लिए जाना है या नहीं, लेकिन अब एक तारीख से, एक जनवरी 2022 से आरबीआई ने सबके लिए कंपलसरी कर दिया है कि पांच लाख से ऊपर की जितनी भी चेक्स हैं उनके लिए positive pay system एप्लीकेबल होगा। जानते हैं ये क्या होगा, इसमें कैसे होगा, कैसे आपको इंफॉर्मेशन देनी है, कैसे आपके चेक पास होंगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम आपके लिए ऐसी ही वीडियोस रोज अपने चैनल पर लेकर आते हैं जो आपको आर्थिक फायदा देंगी, फाइनेंशियल डिसीजन लेने में आपकी मदद करेंगी। आपको हर बैंक की वीडियो हमारे चैनल पर मिल जाएगी, चाहे वो लोन से रिलेटेड हो, इंटरेस्ट रेट्स हो, कोई भी अपडेटेड चीजें हो, सब आपको चैनल पे मिलेंगी। इसलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि चेक में क्या-क्या होता है। ये देखिए, आपके सामने एक चेक की इमेज है, ये Bank Of India का एक चेक है। यहाँ पे सबसे पहले है पेई नेम। पेई नेम यानी जिसके लिए भी आप चेक काट रहे हैं उसका नाम आएगा। फिर यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर, यानी जिस अकाउंट से डेबिट होना है पैसा, वो अकाउंट नंबर यहाँ पे लिखा होता है। नीचे छह अंकों का होता है चेक नंबर। उसके बाद यहाँ पे आप अपना अमाउंट लिखते हैं, ऊपर आप अपनी डेट लिखते हैं। आपको पता होगा कि जिस भी डेट पे आप चेक काटते हैं उससे तीन महीने के लिए आपका चेक वैलिड रहता है, यानी तीन महीने तक उस चेक को आप यूज कर सकते हैं। अब काफी सारे चेक से रिलेटेड फ्रॉड हो जाते हैं। फ्रॉड कैसे हो जाते हैं? या तो आपके चेक की क्लोनिंग हो जाती है, यानी सेम चेकबुक लोग बनवा लेते हैं, साइन कर लेते हैं, आपका, आपका अमाउंट चेंज कर देते हैं, तो काफी सारी ऐसी चीजें हो जाती हैं। तो आरबीआई ने क्या किया, आरबीआई ने कहा है कि हम positive pay system लेके आए हैं, यानी जो भी आप बड़े अमाउंट की चेक काटेंगे उसको बैंक पास करने से पहले आपसे कंफर्म करेगा। किसी को भी पे करने से पहले या फिर चेक को पास करने से पहले आपको आपसे कंफर्मेशन ली जाएगी कि क्या आपने ये चेक काटा भी है या फिर नहीं। ये देखिए, mandatory for cheques of rupees five lakh and above, एक जनवरी 2022 से जितने भी पांच लाख से ऊपर के चेक हैं उनके लिए ये एप्लीकेबल रहेगा। ये चेक से रिलेटेड जितने भी बैंक में फ्रॉड वगैरह हो जाते हैं, गलत चीजें हो जाती हैं, उनसे आपको बचाने के लिए।
दोस्तों, पहले देख लेते हैं अब ये positive pay system है क्या हाई वैल्यू चेक्स के लिए। ये देखिए number one more than five lakh के लिए एक तारीख 2022 से एप्लीकेबल है। PPS confirmation mandatory, positive pay system confirmation, यानी बैंक आपसे फोन करके या मैसेज के थ्रू कंफर्मेशन जरूर लेगा। या अगर आप चेक काट रहे हैं तो आपको क्या-क्या चीजें ध्यान में रखनी चाहिए। सबसे पहले अकाउंट नंबर अपना पता होना चाहिए आपको, चेक नंबर आपको पता होना चाहिए, कितने अमाउंट का चेक काटा है, चेक किस डेट में काटा है, बेनिफिशियरी का नाम, किसको आप पे कर रहे हैं, और इंस्ट्रूमेंट टाइप। इंस्ट्रूमेंट टाइप का मतलब ये करंट अकाउंट का चेक है, सेविंग अकाउंट का चेक है, सीसी का चेक है, यानी कैश क्रेडिट का चेक है। ये सब आपको पता होना चाहिए। क्यों ऐसा क्यों कर रही है बैंक? दोस्तों, अब जो है वो डिजिटल वाला जमाना है, यानी आपका जो फिजिकल चेक कहीं पे भी नहीं जाता। जब भी क्लियरिंग लगती है तो चेक की इमेज भेजी जाती है, यानी चेक को स्कैन करके भेजा जाता है। जब चेक स्कैन होता है तो उसमें चेक की क्वालिटी नहीं पता चलती कि ये असली चेक है, ये नकली चेक है। तो अब बैंक ने क्या किया है, चेक की इमेज तो जा नहीं रही, तो फ्रॉड से बचने के लिए हम पीपीएस लेके आए। आरबीआई जो है वो पीपीएस लेके आया, यानी जब भी आप चेक लगाएंगे बैंक में, क्लियरिंग वाला जो भी बंदा होगा, जो क्लियरिंग देख रहा होगा, वो पांच लाख से ऊपर वाली चेक के लिए आपको फोन करेगा, आपसे कंफर्मेशन लेगा कि क्या ये आपने चेक काटा है। आपसे इसमें से कुछ भी इंफॉर्मेशन पूछ सकता है वो रिकन्फर्म करने के लिए कि हाँ ये ऑथेंटिकेट है। तो इस तरह की इंफॉर्मेशन आपसे पूछी जा सकती है। ये आपके ही फायदे के लिए आपको बचाया जा रहा है फ्रॉड के अगेंस्ट। जैसे कि आपको हमने बताया कि आपको ये सारी चीजें, जो चेक आपने काटा है उसकी सारी इंफॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए, आपने किसके लिए कब कैसे चेक काटा है। टोल फ्री नंबर है one eight double zero one zero three one nine zero six. अगर आपको और भी कोई डाउट है आप इस नंबर पे पूछ सकते हैं Bank Of India के, या फिर आप नीचे कमेंट सेक्शन में हमसे भी पूछ सकते हैं, हम आपकी डेफिनेटली मदद करेंगे। ये सब चीजें जो आपने चेक काटा है तो आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि आपने काटा है इसलिए आपको ही पता होती है। तो सीटीएस जो cheque truncation system है, जो बंदे इसको फॉलो कर रहे हैं, यानी जो स्कैन कर रहे हैं, स्कैनिंग को देख रहे हैं, वो आपसे कंफर्म करेंगे कि आपने ही चेक काटा है, तभी आपका चेक पास होगा। दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, काम की लगी होगी। अपने बाकी दोस्तों के साथ इसे जरूर शेयर कीजिएगा। कोई भी डाउट हो आप नीचे हमसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।